Hello Friends, आज का जो वीडियो है वो हमारा ब्लॉग पेज के ऊपर है। अगर आपने ब्लॉग पेज बना लिया है तो उसके बाद में ब्लॉग पेज के अंदर क्या सेटिंग है जो कि आपको करनी चाहिए, जो कि हमारे इस वीडियो के अंतर्गत हम आपको बताएंगे। सभी सेटिंग्स की प्रैक्टिकली अभी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। साथ ही वीडियो को पूरा देखें, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद अपने ब्लॉग पेज को गूगल सर्च में आप अच्छी रैंक पर भी ला सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ब्लॉग पेज बनाने के बाद किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, हम हमारे इस वीडियो के अंतर्गत हम आपको पॉइंट्स के जरिए ही बताएंगे। तो देखते हैं, सबसे पहला जो पॉइंट आ रहा है वो है ब्लॉगर का नाम इजी होना चाहिए, जिसे उसे बोलने में और उसको टाइप करने पर आसानी होती है। तो हम आपको बताते हैं कि आपको अपना ब्लॉग का नाम कैसे रखना चाहिए, जो कि हम आपके सामने कुछ एग्जाम्पल्स रख रहे हैं। जैसे कि हमने यहाँ पर रखा है माई हिंदी ब्लॉग, या फिर स्टडी हेल्प हो सकता है, म्यूज़िक हब हो सकता है, क्रिकेट फनी वीडियोस के नाम से आप अपने ब्लॉग का नाम रख सकते हैं, या फिर my career guide, my tech news, latest tech update, new in India. तो ये सभी पॉइंट्स जो है जिसके नाम पर आप ब्लॉग का जो भी नाम या फिर अपने ब्लॉग का एड्रेस रख सकते हैं। तो मैंने आपको कुछ एग्जांपल्स बता दिए हैं, जिसमें से दो और है, लेटेस्ट हिंदी न्यूज़ और हिंदी स्टोरी। तो ये सभी एग्जाम्पल आपके ब्लॉगर के जो एड्रेस होता है उसको आप रखकर अपना ब्लॉग पेज को स्टार्ट कर सकते हैं। जैसे कि हमने हमारे नेक्स्ट जो वीडियो था उसके अंदर हमने आपको बताया था कि कैसे हमने एक ब्लॉग पेज बनाया था जिसका नाम हमने यहाँ पर द ज्ञान पेज रखा था। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा कि जब भी हम ब्लॉग पेज बनाते हैं तो उसका कुछ एड्रेस होता है जो कि होता है द ज्ञान पेज। फिर उसके बाद में हम dot blogspot dot com, यहाँ पर ये बाय डिफ़ॉल्ट होता है क्योंकि हम ब्लॉग पेज के अंदर हम सब डोमेन के तौर पर एक ब्लॉग पेज को क्रिएट कर रहे हैं, इसीलिए यहाँ पर हमारे जो भी ब्लॉग का एड्रेस है उसके बाद में ब्लॉग स्पॉट डॉट कॉम आता है। अगर आपने अपना ब्लॉग पेज का नाम रख लिया है, अगर आप उसको चेंज करना चाहते हैं तो वो अब हम आपको बता देते हैं। जैसे अगर आपको अपना ब्लॉग पेज का एड्रेस चेंज करना हो तो वो आप कैसे करेंगे। सबसे पहले आपको देखिए, आपको अपना ब्लॉग पेज ओपन कर लेना है। जैसे हमने हमारे ब्लॉग पेज पर आ गए हैं। ब्लॉग पेज पे ओपन आने के बाद में आपको देखना है कि आपके सामने यहाँ पर एक सेटिंग का ऑप्शन दिख रहा है। आपको इस सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक कर लेते हैं तो आपको अपना जो भी टाइटल दिख रहा है यहाँ से देखिए, यहाँ पर आपको टाइटल दिख रहा है। टाइटल के बाद में आपको इसका आप टाइटल भी चेंज कर सकते हैं। जैसे आपने एडिट कर कर आपको यहाँ पर टाइटल चेंज करना है, जैसे हमने इसे यहाँ से ये वाली जो चीज़ है हम हटा देते हैं। जैसे computer tips tricks, latest computer tips and tricks, हम कुछ भी रख सकते हैं। तो हमने यहाँ पर हमारा ब्लॉग का जो टाइटल है वो चेंज कर दिया है। इसके बाद में आता है आपका जो कि अभी हम आपको बताने वाले हैं कि ब्लॉग एड्रेस। यहाँ पर आपको देखना है ब्लॉग एड्रेस। जैसे हमारा जो ब्लॉग एड्रेस था वो द ज्ञान पेज था, अब जैसे अगर हम इसको चेंज करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर एडिट पे क्लिक करेंगे। जैसे हम एडिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे को बोलेगा कि आपको कौन सा रखना है। तो देखिए यहाँ से आप सिंपली अपने ब्लॉग पेज का अगर आपने नाम रख दिया है तो आप उसको चेंज भी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अगर हम वन टू थ्री करके भी कर सकते हैं, आपको बस क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में आपको सेव पे क्लिक करना है, बस आपको सेव पे क्लिक करना है। अभी हमारे को हमारे ब्लॉग पेज का नाम चेंज नहीं करना है तो हम इसको ऐसे करके बस खाली सेव पे ही क्लिक कर देते हैं। तो इस प्रकार से आप अपने ब्लॉग का एड्रेस चेंज कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं कि आगे हमारे को क्या बता रखा है। अपने ब्लॉग पेज का एड्रेस चेंज करने के बाद में हम जाते हैं नेक्स्ट पॉइंट के ऊपर, जो कि है ब्लॉगर के सेटिंग में डिस्क्रिप्शन जरूर से लिखना है। अब डिस्क्रिप्शन का क्या होता है कि ब्लॉग पेज में डिस्क्रिप्शन वह लिखे जो आप अपने ब्लॉग पेज में पोस्ट करेंगे। जैसे हम कोई उदाहरण आपको बताते हैं, यानी कि आप अपने ब्लॉग पेज के अंदर क्या-क्या कंटेंट ऐड करते हैं वह सभी आपको डिस्क्रिप्शन के तौर पर कहाँ मेंशन करना चाहिए वो भी हम आपको बताते हैं। जैसे कि अभी हम हमारे जो भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स है उसके अंदर हम लिखेंगे, हेलो दोस्तों, द ज्ञान पेज आपको कंप्यूटर से संबंधित जानकारी जैसे computer course, programming language, computer प्रश्न उत्तर, कंप्यूटर जॉब स्टेप्स, कंप्यूटर से संबंधित सभी प्रकार की जानकारी हमारे ब्लॉग पेज के जरिए दी जाती है। फिर उसके बाद में हम एक और उदाहरण ले लेते हैं, जैसे कि आपका अपना ब्लॉग पेज का नाम आ जाएगा। उसके बाद में आपको मिलेगी ब्रेकिंग न्यूज़ हिंदी में, cricket news, Bollywood news, political news, सभी प्रकार की नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ हिंदी में। तो ये सभी आप इस तरीके से डिस्क्रिप्शन आपको कम से कम 150 वर्ड्स का आपको अपना डिस्क्रिप्शन अपना बनाना चाहिए अपना ब्लॉग पेज को स्टार्ट करने से पहले कि आप क्या-क्या बताना चाहते हैं। तो ये सभी चीज़ें आपको पहले से ही अपनी नोट डाउन करके रखनी पड़ेगी। तो हमारे ब्लॉग पेज के अंदर हम डिस्क्रिप्शन को कैसे ऐड करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम हमारे ब्लॉग पेज पे आ जाते हैं। जैसे कि अभी हम हमारे सेटिंग के अंदर ही थे जहाँ पर हमने टाइटल ऐड करा था। उसके बाद में आपके सामने आता है डिस्क्रिप्शन। तो देखिए यहाँ पर आपको दे रखा है डिस्क्रिप्शन। तो डिस्क्रिप्शन पर आपको जाना है, एडिट पे क्लिक करना है। एडिट पे क्लिक कर कर आपको अपना डिस्क्रिप्शन ऐड करना है। हमने हमारा डिस्क्रिप्शन लिख रखा है, हम सीधा उसको पेस्ट कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर हमने हमारा जो भी डिस्क्रिप्शन है उसको पेस्ट कर दिया है। उसके बाद में हम सेव चेंजेस पर क्लिक कर देते हैं खाली। तो देखिए अभी आप क्या देखेंगे कि हमारा टाइटल भी रेडी है और हमारा डिस्क्रिप्शन भी रेडी है। तो इस तरीके से आप अपना जो ब्लॉग पेज के अंदर है डिस्क्रिप्शन वो बहुत ज़रूरी होता है लिखना। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट कौन सा है हमारा पॉइंट। इसके बाद में आता है हमारा कि अपने ब्लॉगर की थीम अपने वर्क के अनुसार ही रखें। मेन करता है कि आपको अब जब भी आप ब्लॉग बना लेते हैं तो उसकी थीम बहुत ज़रूरी होती है कि आप कैसे यूज़र को इंटरेक्ट करते हैं। तो इसके कुछ पॉइंट्स हैं, जब भी थीम लगाते हैं तो थीम हमेशा अपने ब्लॉग पेज को ध्यान में रखते हुए ही सेट करें। जैसे कि अगर आपका ब्लॉग कोई न्यूज़ का है तो न्यूज़ थीम रखें, ब्लॉग पेज यदि ट्रेवल से रिलेटेड है तो ब्लॉग की थीम उसके अनुसार रखें। अगर थीम प्रोफेशनल लगेगी तो यूज़र ब्लॉग पर ज़्यादा समय दे सकता है, यानी फर्स्ट इंप्रेशन। आपका अगर ब्लॉग पेज की जो थीम होगी वो अच्छी दिखेगी तो यूज़र कहीं ना कहीं उस यूज़र से अट्रैक्ट होगा और आपके काफ़ी ब्लॉग पेज को पढ़ेगा। तो अब हम देखेंगे कि हमारे ब्लॉग पेज की हम थीम को कैसे चेंज करते हैं। तो चलिए देखते हैं सबसे पहले हम थीम का ऑप्शन। तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर देखना है, सेटिंग के ऊपर आपको एक ऑप्शन दे रखा है थीम का, तो आपको इस थीम ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप थीम ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको दो थीम का प्रीव्यू दिख रहा है। तो मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए लाइव ऑन ब्लॉग, यानी आपका जो डेस्कटॉप कंप्यूटर है उसके अंदर यहाँ पर कैसे तरीके से प्रीव्यू दिखेगा और मोबाइल के अंदर आपका जो ब्लॉग पेज है वो किस तरीके से दिखेगा। तो यहाँ पर आप अपने ब्लॉग की थीम कैसे चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर आपको अलग-अलग तरह की थीम दे रखी है। तो मेरा मानना यह है कि आपको कम से कम 15 से 20 पोस्ट नॉर्मल थीम के ऊपर ही अपलोड करने चाहिए। यहाँ पर आपको ब्लॉगर ने काफ़ी अच्छी थीम भी प्रोवाइड करा रखी है, जो आपको पसंद है वो यहाँ से आप ब्लॉग पेज की थीम ले सकते हैं। तो अभी देखिए हम थीम चेंज करके दिखाते हैं, हमें ये वाली जैसे थीम चाहिए तो हम इस पर पहले क्लिक करते हैं। क्लिक करने के पहले बाद में यहाँ पर हमारे को यहाँ देखिए हमारा जो टाइटल है वो यहाँ पर शो हो रहा है और हमने जो डिस्क्रिप्शन लिखा था देखिए कितना अच्छा लग रहा है, डिस्क्रिप्शन हमने यहाँ पर लिखा था तो वो यहाँ पर शो हो रहा है। तो यहाँ पर आपको वो पोस्ट शो हो रहा है। तो यहाँ पर अगर आपको इसको अप्लाई करना हो अपने ब्लॉग के ऊपर तो आप सीधा अप्लाई टू ब्लॉग करेंगे। तो देखिए अभी हम अप्लाई टू ब्लॉग कर देते हैं। सम गैजेट्स में बिकम विजिबल, गॉट it. अब हम यहाँ पर क्लिक करते हैं, थीम अप्लाइड हो चुकी है। अगर हमारे ब्लॉग को हम देखना चाहते हैं प्रीव्यू तो हम यहाँ पर व्यू ब्लॉग का जो ऑप्शन दिख रहा है, मैं थोड़ा सा इसको जूम करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर देखिए व्यू ब्लॉग पर आपको क्लिक करना है, तो हम यहाँ पर हमारे व्यू, व्यू ब्लॉग पे क्लिक कर लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर आपको दिखेगा कि आपकी जो थीम है वो इस तरीके से। अभी हमारे इसके अंदर कुछ इमेज है वो बड़ी आ रही है, उसका कुछ इशू है वो हम देख लेंगे बाद में। बड़ी अभी, अभी आप देखिए कि अभी हमने क्या करा है, हमारे जो ब्लॉग पेज है उसकी थीम को हमने चेंज किया है। तो कहीं ना कहीं आपका जो गूगल के अंदर आपका जो, जो थीम होता है वो कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट भी होता है। तो इस तरीके से आप अपने ब्लॉग की थीम चेंज कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं इसके बाद में आपको कौन सा दे रखा है। इसके बाद में दे रखा है कि सेटिंग में जाकर आपको अपना टाइम जोन अपने समय के अनुसार चुने। अब वो कैसे चुने वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपने सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद में आपको देखना है यहाँ पर सबसे पहले एक तो पोस्ट एंड ये वाला आता है आपका, इसके बाद में आपका ये रहा लैंग्वेज एंड फॉर्मेटिंग, ये वाला ऑप्शन आपको यहाँ मिलेगा। लैंग्वेज एंड फॉर्मेटिंग के अंदर आप अपने ब्लॉग का जो भी टाइम जोन है वो चेंज कर सकते हैं। जैसे अभी हम इंडिया से हैं तो हम इंडिया के लिए यहाँ से हम जीएमटी जो भी आपका 5:30 होता है एक्यूरेट टाइमिंग, उसके अनुसार हम चूज़ करेंगे। तो आप इस तरीके से अपना जो ब्लॉग पेज का जो टाइमिंग है वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये अब देखिए यहाँ पर ये रहा इंडिया स्टैंडर्ड टाइम, हम ये वाला ऑप्शन चूज़ कर लेते हैं। हम ये वाला ऑप्शन चूज़ करने के बाद में देखिए आज की जो डेट है थर्सडे अप्रैल 23 वो यहाँ पर शो हो रही है। तो अब यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपको सेव सेटिंग पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव सेटिंग पे क्लिक करेंगे ये आपकी डिटेल फिल हो गई। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ भी आपकी इंपॉर्टेंट होती है। इसके बाद में देखते हैं सेटिंग में जाकर सर्च प्रेफरेंस में मेटा डिस्क्रिप्शन इनेबल करें। तो यहाँ पर आपको कुछ पॉइंट दे रखे हैं कि आपको इसको किस तरीके से इनेबल करना चाहिए। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि मेटा डिस्क्रिप्शन क्या होता है। तो मेटा डिस्क्रिप्शन आपके पोस्ट को गूगल सर्च में इंडेक्स के काम आता है, जो बहुत ज़रूरी होता है। इसे इनेबल करने से आप अपने हर पोस्ट का मेटा डिस्क्रिप्शन लिख सकते हैं और गूगल के सर्च इंडेक्स में अपना पोस्ट को रैंक भी करवा सकते हैं। तो देखिए सपोज it अभी हमने हमारा गूगल के ऊपर सिंपल GYAN ALERT लिखा है। अभी हमने गूगल के ऊपर सिंपल हमारा GYAN ALERT लिखा था, तो उसके अंदर हमारा जो भी हमने लिखा है hello welcome to Gyan alert provide computer knowledge वगैरह, तो ये सभी चीज़ें आपकी क्या हो रही है, ये सभी चीज़ें आपकी क्या हो रही है गूगल के अंदर रैंक कर कर आपको एक तरीके से ऊपर ला रही है। जैसे अभी हमने यहाँ पर गूगल के ऊपर GYAN ALERT लिखा था, तो देखिए यहाँ पर कुछ चीज़ बोल्ड तरीके से आ रही है। तो गूगल क्या करता है, गूगल का एक क्रॉलिंग सर्च इंजन की तरह कार्य करता है, तो यानी क्रॉल की तरह काम करता है। जो भी आपका, जो भी आप अपने पेज के ऊपर पोस्ट के अंदर या फिर अपने पेज के ऊपर जो भी ऐड करेंगे डिस्क्रिप्शन, तो वो उनको क्या करता है, रैंक लाने के काम में आता है। तो मेटा डिस्क्रिप्शन आप हर एक पोस्ट के अंदर कैसे इनेबल करते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपने आपको यहाँ पर अपने पोस्ट ईमेल यहाँ पर फो यहाँ पर आपको सर्च प्रेफरेंस में जाना पड़ेगा। सर्च प्रेफरेंस यहाँ पर ऑप्शन दिख रहा है आपको, सर्च प्रेफरेंस का बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये सर्च प्रेफरेंस। सर्च प्रेफरेंस में जाकर देखिए यहाँ पर आपको मेटा टैग दिख रहा है। तो मेटा टैग आपके हर एक पोस्ट के अंदर कैसे आपको बस एक बार इनेबल कर देना है। इसके बाद में नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि मेटा टैग का यूज़ क्या होता है और कैसे हम पोस्ट के अंदर हमारे जो भी पोस्ट होता है हर एक पोस्ट के अंदर हम डिस्क्रिप्शन को ऐड कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको सीधा सिंपल एडिट पे जाना है और यहाँ पर यस पे क्लिक करना है। यहाँ पर यस पे क्लिक करके अब देखिए यहाँ पर हिंट तो रखा है कि a blog about social networking and web design. तो आपको अब हम यहाँ पर लिख देते हैं a blog, simple a blog is related to computer knowledge. तो हमने क्या करा, यहाँ पर कुछ वर्ड ऐड कर दिया और सेव चेंजेस पे क्लिक कर दिया, सिंपल। तो आप इस तरीके से अपने ब्लॉग पेज के ऊपर मेटा टैग को इनेबल कर सकते हैं और सभी पोस्ट के अंदर डिस्क्रिप्शन को भी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट आता है हमारे सामने सर्च प्रेफरेंस में गूगल सर्च कंसोल फाइल को इनेबल करें।
अब सर्च प्रेफरेंस में गूगल सर्च कंसोल क्या होता है तो इसके बारे में बता देते हैं कि सर्च प्रेफरेंस क्या होता है। यह आपके ब्लॉग पेज को गूगल को इन्फॉर्म करता है या गूगल को हमें हमारे ब्लॉग का एड्रेस को गूगल सर्च में लिंक करना होता है, जिससे गूगल आपके पोस्ट और ब्लॉग को रैंक में ला सके। तो यह आपको अभी समझ में नहीं आ रहा होगा, बट मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर यह बता रखा है कि आपको अपने जो भी ब्लॉग का जो एड्रेस होता है वो गूगल सर्च कंसोल पर लिंक करना होता है। तो आइए कैसे लिंक करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। अब देखिए यहाँ पर आपको लिंक करने के लिए आपको बताना है, जैसे आप यहीं पर अभी सर्च प्रेफरेंस में दे रखा है गूगल सर्च कंसोल, तो देखिए यहाँ पर गूगल सर्च कंसोल यहाँ पर आपको दे रखा है, तो आपको एडिट पर क्लिक करना है। जैसे आप एडिट पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आपको एक नई टैब खुल जाएगी। अब इस नई टैब के अंदर आपको अभी हमने गूगल सर्च कंसोल से हमारा जो ब्लॉग का एड्रेस है वो अटैच करवा रखा है, तो इसलिए आपको अगर नहीं करवा रखा है तो आपके सामने कुछ इस तरीके से आएगा। तो अभी हमने करा यहाँ पर ऐड ए प्रॉपर्टी, तो आपके सामने इस तरीके से ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, अपने जो भी ब्लॉग का जो एड्रेस होता है उसको कॉपी करना है और यहाँ पर पेस्ट कर देना है। पेस्ट करने के बाद में आपको यहाँ और पीछे से ये चीज़ को हटा देना है, जैसे हमने अभी हटा दिया है, ठीक है, ये डिलीट कर दिया। आपको सीधा कंटिन्यू पर क्लिक करना है। तो अभी हम कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं, वेरीफाई प्रॉपर्टी। इसके बाद में आपका यहाँ पर वेरिफिकेशन मेथड आ जाएगा, गो टू प्रॉपर्टी पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे वैसे ही आपके सामने इस तरीके से विंडो ओपन हो जाएगी। तो लिंक करने में गूगल को थोड़ा सा टाइम लगता है, तो मे बी तीन या चार दिन के बाद में आप अपना जो भी एड्रेस है, अपने जो भी ब्लॉग का जो एड्रेस है वो गूगल के ऊपर इंडेक्स करवा सकते हैं। तो इसको कुछ दिनों के बाद में आप विजिट कर कर देख सकते हैं कि आपका जो भी पोस्ट ब्लॉग है, पेज है, वो किस तरीके से आपका रैंक कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, क्योंकि आज की जो सेटिंग्स थी जो कि ब्लॉग पेज के रिलेटेड थी वो काफ़ी इंपॉर्टेंट थी, जो कि आपको अपने ब्लॉग पेज के अंदर करनी चाहिए थी। तो दोस्तों आपको मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर से आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए अगर आपको कोई भी डाउट होता है, सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को, क्योंकि नेक्स्ट वीडियो आने वाली है वो बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।